उन्ना इनर कांडरी दक्टर शुकान तो अमजुद्मदार मासाई भारत माता की अरे हमिशा जी यातो कस्टो करें खेने सेन आसा हमे दिबुरू करते के खेने सेन यातो आस्ते आवाज आवे ना जोरे बोलून भारत माता की भारत माता की महांदेशेर महांनेता नरंगमोदी नरंगमोदी अमिच्छा भारत माता की बंदुगान आचके आमाके पारोंभिक बक्तप्बुर आखार जन्न दाहित्तो देया होये चे आपने आरा प्रोतिदिनी प्राई आमाके सोनेन हई तीभीते नहाई आपनांदे सामने आथके मूल भक्ता माननियो ग्रियो मंत्री जी एबंग आमरा सोभाग को शाली जे आथके हरिदांपुर विधान सबार पाथर घाटार पत्रार मतो छोटो जाईगाते कुप छोटो ग्राम सेखाने माननियो ग्रियो मंत्री अमिश्याजी एशे चेन कोन ग्रियो मंत्री जे डक्तार स्यामा पोशाद मुखार जी शपन पुरण करे चेन काश्मीर तेके तीन्सो शोट्त दाराके बातिल करे दिये चेन ताके जोरे हाथ ताली भी आपना सागोत जाना भेन आमादेल मुख्यो मंत्री माई माजे बलेन भीजेबिन नेतारा बोहीरा गतो आमे मानोनिया मुख्यो मंत्री आतार दल्बल के बोलते चाहे जे देखोन भारत भर्ष्चो के आखोन आपना चेनेननी ज़क्तार स्यामा पोशाद मुखार जेकन बागाली तार सप्नों चिलो जे काश्मीर्थ्चे के 370 धारा उठे जाबे आर सेटा जखन सपल करेचे सेटा मानोनिया प्रधान मंत्री नरे नमदी सपल करेचे मानोनिया सरास्ट्र मंत्री नियों मानोनिया अमिस्षाजी सपल करेचे एटा होचे भारत भर्ष्चो आद के ताई तिनल गंग्रेस कोन बुद्धी ना पे एगए भारू मित्र के भार्थी करेशे की चिननतो भार्थी चरों दो पौने भार्थी करेशे दाके ताफे ताच तिनी निजेर पोरीवार छा राकीशु बलेनी आन मोधी जीर मत हम रा बोली जामादेर पोरीबारेर एक पईसार उन्नती होयेचे पाज बचरे खुजे राखान शुकान तो मुझूम्दारेर मोधी जीर जमने एक सोल्लिष कोडीर पोरीबार और कम बालुरुघाड लोक्षबार पत्तेक्ती बेक्ती आमार पोडिवारे सदस्षो आपनार आमार पोडिवारे सदस्षो बोसी मगेर पत्तेक्ती मानुस आमार पोडिवारे सदस्षो जाके मोंत्री करेचेन तीनी आखन होटेल लोगो बोल चेन मेडिकाल कल्येज खुले दे बेन उधसे हाणब बचो रागे विश्वविद्धालाई तोहरी होए चेकन एक टे इनुमार्स्टिती आक्टा इद गात्ते पारेंदी आक्टा पाइखाना भात्रूम तो इदी कोत्ते पारेंदी विश्व बिद्धा लए तीनी आखुर मानुस के भूल बोजाच्छेन जे तीनी नाकी विश्व एकने मेडिकाल कॉलेज खुले देभेन। पोरिश्कार बोले जिए भावता बाजी ते जाबेनना मेडिकाल कॉलेज खुलार जोन्ना आमी चीठी दिये चिला मुक्को मंत्री के। आमी च्यालेंज कोच्छी विपलब बभुके जोली खमोच अजाके मुक्को मंतिर कासे पर्मिशान निये आशून। दिल्ली सरकारेर कास्ते के दूशो कोटी, तीनशो कोटी, चास्षो कोटी, जतो टाका लगबे, शुकांतो मुझुम्दारेने देभे, मानोने अमिश्या जी सामने कथा दिये गेला। आमना गैरंटी दिच्छी, आज दोलोतपुरे नेतामोंतिरा अटो बार आसे, एक टा होस्पीटाल होईन। दोलोतपुर स्टेशान, आमना लाइट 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 भागा। दादा आमादेर स्टेशनें लाइट भागा, आपना लागिये दिवोकिन तो आपना देर्के रोख्खा कोत्त हावे, कथा दिये छिलाम, देखुन दोलोत पूर्स्टेशन अंदोकार छिलो, क्वायक मास आके, ताके आलोई, आलो कितो करे दिये छी, आमरा इही उन्नोयने व सब कार्य आमना शुरू करे दिये छी, अबोशिस्टर आथे इचाहार और गुन्जोरिया, ओटाओ कथा दिछी, ये बार आपना देर आशीर बाद निये, सरी कार्जों आमना शुरू कर्वो, बुनियात्पूर कालिया अगन शुरू कर्वो, हिली बालोगार शुरू हे ग आपना शुरू कर्वो, हिली बालोगार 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 शुरू कर्वो, हिली बालोगा दितहाब हे उनीष्छाले जवे आपना जबाब दिये छिलें, मानो सिर्व अमिष्चाजी आस्थें, शलोतारीके मोधी जी आस्च बेन, जबाबा मादेर के दितहाबे एस्थीर आमना नरंद मोधी के उपखाल देव की देवोतो, देवोतो, तार्ये दू हात तुले प्रति सब्सक्राइब नमस्कार मानों नियो ग्रिहा मंत्री एवार भासों ने बेन ओनाके आमी आमोंतों ज्यालाच्छी तार मुल्नोवान बक्तव्बो आमाले समने राखार्चन नो जोरे हात्ता लिदिये ओनाके शागोत जाना मेरे साथ बोलिये भारत मता की क्यूं भाई बालूर गाट वालों की आवाज को क्या हो गया है मोदी जी को फिर से प्रदान मंत्री बनाना है या नहीं बनाना है बंगाल में तीस सीटे पार करनी है या नहीं करनी है तो ऐसी आवाद नहीं चलेगी सभी माताएं बेने हाथ उठाएं पीछे तक यूवा हाथ उठाएं पीछे भी हाथ उठाओ जरा विजय के विश्वास की मुठी बिचो ममता जी को जवाब देने के विश्वास की मुठी बिचो और प्रचंद वाद से बोले बारत मता की बारत मता की मन्च उपर उपस्तित भारतिय जन्ता पार्टी के यसस्वी प्रदेश अध्यक्ष और बालूर गाट के लोग प्रियब संसत सदस्या डॉक्टर सुकांत मजमुदार जी उत्तर माल्दा के स्रिमान खगेन मुर्मू जी सी स्वरूप चोदरी जी उज्वल दत्ता जी मंगल पांडे जी अमिताप चक्रवर्ती जी सुवेंदू सरकार जी सत्यनात रोय जी डॉक्टर असक कुमार लाहडी जी बूदराय टूडू जी चिनमय बर्मन जी जुयाल मुर्मू जी गोविन मंडल जी संकर चक्रवर्ती जी अभिषेक सिंधानिया जी और आज इस सभा में इतनी बड़ी संख्या में जहां तक नजर पड़े लोग ही लोग दिखाई पड़ते हैं इतनी बड़ी संख्या में आए हुए प्यारे भाईयो बेनो माताओ और मेरे जिगर के टुकड़े जैसे युवा मित्रो आप सभी को नवस्कार मैंने उतरते ही अध्यक्जी को कहा कि भई जो भीड बालूर गाट की सभा में आई है अब करने को क्या बचा है चुनाव आपका यही समाप्त हो गया है भाजपाजे के भाईयो बेनो जब मैं यहाँ आया हूँ तब बोल्ला काली मंदीर देवी बुरा काली नर्वर्या सीव मंदीर और देवी दुर्गा को चर्णों में प्रणाम करकर मेरी बात की सुरुवात करना चाहता है मैं जब यहाँ आया हूँ तब सही चुरका मुर्मों जिनोंने बांगलादेश मुक्ति युद में भारत के जवानों की मदद करते हुए सही दी करी उनको भी प्रणाम करता हूँ और बंगाल की इस वीर भूमी पर आया हूँ तब अंगिनत स्वातंत्र सेनानियों के साथ साथ सुभास बाबू नेता जी और हमारे भाजपा के स्थापक अध्यक्त स्यामा प्रशाद मुकर जी को भी प्रणाम करकर मेरी बात की बात यह बलूर गाट में अभी बर्सी स्नान चल रहा है ना भाई चल रहा है नहीं चल रहा है स्नान करकर सिवजी की पूजा करते हो ना मगर याद रखना स्नान करकर सिवजी की पूजा करकर 19 तारीक को कमल के निसान पर बड़े जनून के साथ बटन दबाना है दबाएंगे क्या दबाएंगे यह पूरे एक सेक्टर के अंदर जो दारून गरीबी फेली है इसके लिए इसके लिए अगर कोई जिम्मेदारी है तो केवल और केवल कॉम्मिनिस्ट और त्रिनमुल कॉंग्रेस हैं यहां कादई तांत की साड़ी और मुख्रा सिल्फ तीनों को अगर विश्व प्रसीद करना है तो यहां बंगाल में भी बाजपा सरकार बनानी है और मोदी धी को भी लाना है भाई और बेनो दोजार चौदा में हम आये थे बंगाल की जन्ता ने सिर्फ दो सिटे दी थी फिर उन्नीस में आये आपने अठारा सिटे दी उन्नीस में आपने अठारा दी तो मोदी जी तीन सो से ज़्यादा सिट से प्रदान मंत्री बने अब दोजार चौबीस में अठारा से बढ़ा कर त्रीज करनी है और तीन सो सत्तर पार करना है मुझे बताओ हो जाएगा ना पक्का हो जाएगा भाई और बेनो हमारे सोनार बंगला को ममता दिदी ने बम धमाकों से गुंसा कर दिया है सोनार बंगला को कट मनी से परिसान किया है ब्रसाचार से परिसान किया है और ससक्त भारत अगर बनाना है तो ससक्त बंगला बनाना पड़ेगा ससक्त बंगाल बनाना पड़ेगा बाई और बेनों बेलूर गाट के बाई बताए मुझे जहां तक गुषपेट चालू है बंगल सकत हो सकता है क्या जोर से बोलो हो सकता है क्या गुषपेट बन करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए क्या ममता दीदी गुषपेट बन करेगी क्या करेगी क्या वो गुषपेट बन नहीं करेगी क्योंकि वो गुषपेट यही तो उनकी वॉट भेंग है है या नहीं है तो गुषपेट बन कर सकते है नरेंद्र मोदी और बंगाल में भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार कर सकती है भाई और बेनो आसाम की समस्या गुषपेट की ऐसे ही थी आसाम की जन्ता ने निलय किया भाजपा की सरकार बनाई और अब आसाम बॉडर से एक भी व्यक्ति गुषपेट नहीं कर सकता गुषपेट को हमने बंद कर दिया है और मैं आपको मोदी गेरंटी कहने आया हूँ तीज सिटे पार करा दो बंगाल में भाजपा सरकार बना दो परिंदा भी प्यार नहीं मारेगा किसी को गुषपेट हम नहीं करने लेंगे भाई और बेनों ये बेलूर गाट वाले इतने सारे लोग है मुझे बताइए अहोध्या में राम मंदिर बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था अरे जोड चे बोलो बनना चाहिए था या नहीं बनना चाहिए था ये ममतादिरी ये कॉंग्रेस पार्टी ये कॉमिनेस ये सभी खट्टा मिलकर सत्तर सत्तर साल से राम मंदिर को अटका रहे थे भटका रहे थे लटका रहे थे सत्रा तारीक को राम नवमी है राम लल्ला का बठडे है और मोधी जी ने मोधी जी ने पाँची साल में केश का चुकादा भी आ गया भूमी पुजन भी हो गया और बाइस जन्वरी को भव्य राम मंदिर का निर्मान भी हो गया पांच सो साल के बाद राम लल्ला अपने भव्य घर के अंदर अपना बर्थडे मनाएंगे राम नवमी बनाएंगे भाहियो और बेनो ये पाटियों ने तुस्ति करण के लिए राम मंदिर को अब तक रोक कर रखा जा मैं बंगाल की भूमी पर आया हूँ मुझे बताईए बंगाल की भूमी पर मैं आया हूँ सामा प्रसाद जी ने डारा 370 हटाने के लिए अपनी जान दे दी थी भाई और बेनो बेलूर गाट वालो मुझे बताओ ये जो कस्मीर है हमारा है या नहीं है जोर से बोलो है या नहीं है 370 हटनी चाहिए थी या नहीं हटनी चाहिए थी सबी लोग विरोध करते थे मोधी जी ने 5 अगस 2019 को 370 को समाप्ट करकर कस्मीर को हमेशा के लिए भारत का बना जिए भाई और बेनो ए प्रूश्टी करें के कारण इन लोगों ने तिन सो सत्तर को समाल कर रखा था मोधी जी ने उसको उखाड कर फैंक दिया ये दस साल के अंदर नरेंद्र मोधी जी ने गरीब कल्यान के लिए धेर सारे काम करें पतीस करोड गरीबों को गरीबी रेखा के बाहर लाया असी करोड लोगों को मुप्त चावल देने का काम नरेंद्र मोधी सरकार ने किया बारा करोड स्वचाले बनाएं चार करोड लोगों को घर देने का काम किया दस करोड लोगों को उजोला का कनेक्शन दिया और चौदा करोड लोगों को नल से झल देने का काम नरेंद्र मोधी ने यहां बेलूर गाट वाले आये हैं, मैं उनको पूछना चाहता हूँ, मोदी जी ने देश बर में एक योधना करी है, कि 5 लाग तक का सभी, हेल्थ का खर्चा, स्वास्त का खर्चा, मोदी जी उठा रहे हैं, देश बर के गरीबों को इसका फाइदा मिल रहा है, बंगाल को न लीचे तक नहीं पहुचा सकती, भाई और बेनों, मैं आज मोदी गैरंटी करके देने आया हो, एक बार 300 पार करकर, मम्ता की सरकार को उखार दो, सभी का 5 लाग तक का पूरा इलाज मुप्त हो जाएगा, आपके चावल में कोई कटोती नहीं कर पाएगा, कोई कटमनी नही ले पाएगा, कोई कोईले की तसकरी नहीं कर पाएगा, कोई गव तसकरी नहीं कर पाएगा, और कोई घुस्पैट भी नहीं कर पाएगा, ये बंगाल, पस्चिम बंगाल के लोकों का है, इन से कोई कम्प्रमाज नहीं होगा, भाई और बेनों, मुझे बताओ, तीन तलाक हटाना चाहिए था या नहीं हटाना चाहिए था जोर से बोलो माताओ वेनों बोलो हटाना चाहिए था या नहीं हटाना चाहिए ममता दिदी नहीं चाहती तीन तलाक हटाएंगे भारतिय जन्ता पार्टी की नरेंद्र मोधी सरकार ने तीन तलाग को समाप्त करकर मुस्लिम बेहनों को इसाथ न्याय करने का काम किया है भाई और बेहनों एक कॉंग्रेस पार्टी को क्या हो गया है मेरी समझ में नहीं आ रहा है आज भी कहते हैं कि मुस्लिम पर्सनल लो होना चाहिए UCC नहीं होना चाहिए भाई और बेहनों वो तो छोड़िये वो अपना मैनिफेस्टो निकालते हैं उपर तस्वीर थाइलेंड की लगाते हैं पूरे भारत में एक भी तस्वीर नहीं मिलती इनको थाइलेंड की तस्वीर लगाते हैं मगर क्यूं लगाते हैं इसलिए लगाते हैं कि राहुल बाबा बार बार वहाँ वैकेशन करने के लिए चले जाते हैं वैकेशन करने के लिए भाई और बेनों ये पार्टियों का हमारे साथ देश के साथ देश के गरिबों के साथ देश की जनता के साथ कोई सरोकार नहीं और मैं आज बंगाल में को हाद जोड़ कर विनंती करने आया हूं हमने एक कानून पारित किया है सिए का ममता दिदी बंगाल के लोगों को गुम्रा करें यह कह रही है कि आपने अप्लिकेशन किया तो आपका नागरिकता चला जाएगा अरे नागरिकता है ही नहीं ममता दिदी आपको क्या मालूम है म मैं आज आपको कहने आया हूं डरे बगर जितने भी सरणार्थी आये हैं सिए में एप्लिकेशन करें किसी पर कोई केस नहीं होने वाला है कोई मुकदमा नहीं होने वाला है यह मोदी सरकार का कानून है इसमें कोई परिवर्तन नहीं कर सकता और ममता दिदी आपको जितना विरूद करना हो करो हम जितने भी हिंदू बहुत सीख सरणार्थी आये हैं उनको नागरिकता देंगे यह हमारा वादा है मैं ममता दिदी को पूछना चाहता हूं जो बंगाल से हिंदू सीख बहुत सरणार्थी आये हैं उनको नागरिकता मिलती है आपको क्या तकलीप हो रही है एक और घुस पेटियों को लाल जाजम बिठा कर स्वागत करती हो रोहंग्या का स्वागत करती हो और दूसरी और जो हिंदू बहुत सीख सरणार्थी आये ह उनको घुम्रा करें हो दिदी आपकी दाल नहीं गलने वाली मोदी जी ने रूर्स नौटिफाइग कर दिये हैं बंगाल के सारे सर्णार्थी भए मुख धोकरे अप्लाई करें आपका इस देश पर इतना ही अधिकार है जितना मेरा है आपका अधिकार इतना है सभी लोगों ने सभी लोगों ने एप्लाई करना चाहिए भाई और बेनों तुष्टी करन की सिमा करने वाली ये पार्टी कुछ नहीं कर सकती अभी अभी मैं आज आपको बताने आया एक बंबलास्ट हुआ था 22 में भुपतिनगर में तीन लोग मारे गए मुझे बताओ भाई बंबलास्ट करने वालों को मजबूती से जैल की सलाकों के पिछे डालना चाहिए या नहीं डालना चाहिए इसकी जाच हाई कोट ने एन आई एको दी और ममता दिभी एन आई एक पर केस रिश्टर करकर बंबलास्ट करने वालों को बचाना चाहती है ममता दिभी सर्म करो सर्म करो आप बंबलास्ट के आरोपियों को बचाना चाहती हो आप चिंता मत करिये बंगाल वालों हाई कोट ने एन आई एको जात दी है सबको उल्टा लटका कर सीधा कर दिया जाएगा आप चिंता मत करिये कि बंगाल में एक जमाने में बंगाल में एक जमाने में रविंद्र संगीत गुंजा करता था अब बंगाल में बंधमाकों की घुंज गुंजाई देती हैं बंगाल में एक भी इंडस्ट्री नहीं आती है विकास नहीं होता है पूरा देश विक्षित रस्ते पर आगे बढ़ गया हमारा बंगाल पिछड़ता जा रहा है समय आ गया है ये टीमसी के कटमनी वालों को जगे दिखाने का ये चुनाव है जो मोदी जी का चुनाव है मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाने का चुनाव है और मित्रो मैं अंत में इतना कहना चाता हूँ मम्ता दिदी आप तो महिला मुख्य मंत्री हो एक बात मैं आपको पूछना चाता हूँ संदेश खाली जैसी सर्म नाग घटना में भी आप पुलिटिक्स कर रह सालों तक आपके नाग के नीचे महिलाओं पर अत्याचार होता रहा त्रिमुल कॉंग्रेस के गुंडे अत्याचार करते रहे जब इसको पकड़ने गए इडी पर पत्राव किया जब हाई कोट में कहा तब सरंदर किया मैं आज मम्ता दिदी को पूछना चाता हूँ कुछ संदेज खाली के गुनेगारों को बचा रही हो मगर पूरे मंगाल की माताए बहने यह देख रही है जान गई है कि आप संदेज खाली के गुनेगारों के साथ माता हो बेनों मुझे बताओ संदेश खाली के गुनेगारों को जो बचाते हैं इनको कभी वॉट देना चाहिए क्या जोर से बोलो देना चाहिए कौन बचा रहा है संदेश खाली के गुनेगारों को जोर से बोलो कौन बचा रहा है त्रिनिमुल कॉंग्रेस को जिताने का मतलब है संदेश खाली की तरह अत्याचार करने की छोट देना और मोदी जी को जिताने का मतलब है सुनार बांगला की रचना करना हमारे सुकान्तो मजमुदार जी और खगेन जी दोनों यहां से प्रत्यासी है मुझे बताईए पचंद बहुमत से इनको जिताएंगे क्या जोर से बोलो जिताएंगे अहां आया हुआ हर व्यक्ति पांच वोट कमल पर डलवाएगा मैं माताओं बेनों को कहने आये हुआ आपका चुनाव है संदेश खाली वालों को दंद देने का चुनाव है आप कमल के निशान पर बटन दबाएंगे क्या बटन तो जरूर दबाना मगर इतने जोर से घुसे से दबाना कि बटन बेलूर्गाट में दबे और करंट कलकत्य में ममता दिदी को लगे आप जिताएंगे क्या 26 तारीक को भारी मत्दान करेंगे क्या कमल के निसान पर बटन दबाएंगे मोदी जी को तीसरी बार प्रदान मंत्री बनाएंगे चार सो पार कराएंगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाईए विज़ाई के विश्वास की मुठी भींचे और प्रसंद आवाद से बुलिए बारत मता की बारत मता की वन दे जए श्री राम जए जए श्री राम छो आवाद की बारत मौरी बारत मता बारत मारत मौरी बारत मौरी MICHAEL झाल झाल